स्टेज पे इन्वाइट करूँगा जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए बहुत बहुत धन्यबाद बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले इंडिया गठवंदन के सभी बिश्ट नेताओं का सीनियर नेतागन का मैं बहुत तहदिल से धन्यबाद करता हूँ कि आज उन्होंने अर्विन केजरिवाल जी के जेल में डालने के विरोध में यहां आके हमारा होसला बढ़ाया एक बार मैं तालिया चाहूँगा आपकी तरब से भी मैं कोई स्पीच नहीं देने वाला हूँ मैं बहुत जूनियर हूँ बहुती सीनियर लोग बैठे हैं लेकिन इतना मैं कहूंगा के लोग तंतर खत्रे में है देश का लोग तंतर खत्रे में है इनको ये लगता है कि ऐसे हम चला लेंगे डंडे से चला लेंगे ये देश किसी के बाप की जगीर नहीं है ये 140 करोड लोगों का देश है ये आयादी ये आयादी हमें शहीद आजम भगर सिंग राजगुरू सुखदेब मदलाल धींगरा करतार सिंग सराबा चंदर शेकरा या जैसे हयारों योदाओं ने अपनी जवानी में अपनी जवानी में गले में फांसी के रस से लटका के ये आयादी हमें दिये ये इनके किसी बाप दादे की जगीर नहीं है क्या समझते हैं ये इसको भी अंदर कर दो जो हस्पतार बनाता उसको अंदर कर दो जो स्कूल बनाता उसको अंदर कर दो कॉंग्रिस पार्टी के खाते फ्रीज कर दो किसी के नेता फ्रीज कर दो ऐसे जीत लोगे हम बो पत्ते नहीं हैं, हम बो पत्ते नहीं हैं, जो शाक से तूट कर गिर जाएंगे, आदियों को कह दो अपनी वकात में रहें। कर लां कि समध्रिवाल को अंदर कर दो हेमन सुरेन को अंदर कर दो इसके खार एडी पेज दो इसके अगर इसकी एंपी शिप कैंसल कर दो इसका घर छीन लो अरे मालिक तुम हो इन घरों के मालिक तुम हो इन घरों की मालक 140 कुरोड जनता है कोई पता नहीं किस घर में लोगों ने किस को पहुचाना है ये गलत फैमी में हैं हकूमत वो करते हैं जिनका दिलों पर राज होता है यूं कहने को तो मुर्गे के सर पे विताज होता है आज सुनीता जी आज कलपना जी बैठे हैं सोनिया जी बैठे हैं मैं नमशकार करता हूं नमन करता हूं कि इन्होंने इतने दुख जहले इन्होंने क्या क्या नहीं देखा अपनी जिंदगी में आंदियां तुफान जहले लेकिन फिर भी इतने होसले वाले बैठे हैं और आपके साथ है आपका प्यार जो है सबसे बड़ी ऑक्सीजन आपका प्यार है ये तालियां ये तालियां किसी को ऐसे नहीं मिलती किसी को दिहारी देके मोधी मोधी करवाना बहुत इजी है जब कोई दिल से बोलता है न वो बात असर रखती है जब दिल से बोलता है ये देश के टुकड़े टुकड़े करना चाहते हैं जासे राहूल जी कह रहे है ये देश को नफरत की आंधी में लेकर गए हुए ये ये सीए ये लेकर आए मैं पार्लिमेंट में था मैं एमपी था तब मैंने कहा जी मुझे बोलने का मौका दीजिए कहते नहीं जी मैंने कहते जी तीस सेकंड कहते जी मैंने कहते जी तीस सेकंड कहते तीस सेकंड में क्या बोलोगे नहीं मैंने कहते जी बीस सेकंड कहते बीस मै कहां सुपीकर साब कहने लगे आपका समय शुरू होता है अब तो मैंने 20 सेकंड में बोला मैंने कहा लंगे सफर को मीलों में मत बांटिये कौम को कबीलों में मत बांटिये एक बहता दर्या है मेरा भारत देश इसको नदियों और जीलों में मत बांटिये अर्विन केजरिवाल को तो गिरिफतार करोगे लेकिन उसकी सोच को कैसे गिरिफतार करोगे जो लाखों अर्विन केजरिवाल देश में पैदा हो चुके हैं उनको किस जेल में कैद करोगे अर्विन केजरिवाल एक व्यक्ति नहीं है और अर्विन के दिवाज एक सोच का नाम है इंडिया गड़ जोड इकठे हैं सब कठे हैं आज सभी के मेरे ख्याल में कहीं का तो कैमरे भी का अपने लगए होंगे ये कठे कैसे बैठ गए ये चाहते ही नहीं हम कठे बैठे कभी ये इदर से कभी इदर से कोई इवा लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ सब को क्याओं कठे हो जाएं और इन भिष्टाचारियों को कह दो भगवंत मान ने बोला था इन भिष्टाचारियों को कह दो के जितने मर्जी कठे कर लो पैसे हीरे, मोती मगर ख्याल इतना रहे कफन पे जेब नहीं होती कोई पैसा साथ नहीं जाएगा लूट लो देश को कितना लूटना है गरीबों की बद्वाएं ना लो गरीबों की बद्वाएं ना लो हर बात पे जूट चल रहे हर बात पे जुमला चल रहा है जूट पे जूट जुमले पे जुमला अभी जुमले बनाने वाली फैक्टरियां चल रही है अभी आने वाले दिनों में आपके बस नए नए जुमले आएंगे यकीन मत करना मैंने तो पार्लिमेन में बोल दिया था मैंने का जी 15 लाग की रखम लिखता हूँ तो कलं रुक जाती है काले धन के बारे में सोचता हूँ तो स्याही सूह जाती है हर बात ही जुमला निकली मोदी जी अब तो ये भी शक है क्या चाए बनानी आती है मुझे लगता चाए भी नहीं बनानी आती होगी जिस किसम का जूट चल रहा है दोना हाथ उपर खड़े करके दो नारे लगा दीजिए इनकलाव इनकलाव बारत मता की वंदे बोले सोने हाल बहुत धन्यवाद अब मैं इन्वाइट करूँगा इंडियन नेशनल कॉंग्रेस के नेशनल प्रेडिजिडेंट श्री मलिका अरजुन खड़गे जी को कि वो अपनी बात आप लोगों के बीच में रखे मलिका अरजुन खड़गे साथ आज देश के सबसे सीनिय नेताओं में से एक हैं जिनोंने अपने बच्पन से अब तक